Hello friends, welcome to ellasmagicpan. आज पैन को साइड में रखते हैं और बनाते हैं दो ट्रेडिशनल बेवरेज जो Bengal में बनाया जाता है गर्मियों के महीनों में, क्योंकि ये पेट को ठंडक देती है, गर्मी में राहत देती है और आप शांति से अपने आप को हाइड्रेट कर सकते हो। चलिए बनाते हैं बेल के शरबत और पोड़ा आम के शरबत। आगे बताते हैं ये क्या है। वैसे बेल जो है इसको wood apple कहा जाता है। फ़िलहाल मैं मुंबई में हूँ और मुझे बेल कहाँ से मिला? ओ, मैं चली गई अपनी बेटी तस्मीन से मिलने और उसने थमा दिया एक बड़ा सा बेल। ये रहा मेरा नाती जॉश, बहुत ही हैंडसम बंदा है और मुझे डार्लिंग बुलाता है। सो, उससे लेके आई मैं बेल और बेल को तोड़ के बाहर का छिलका निकाल के उसका अंदर का पल्प हमें निकालना पड़ेगा। ये देखिए पल्प हम निकाल रहे हैं और इसको अच्छे से पानी के साथ मैश करके पूरा पल्प और जो इसका फाइब्रस और दाने हैं इसको हम फेंक देंगे। तो ये फ़िलहाल हम पल्प निकालने की कोशिश कर रहे हैं। ये देखिए काफ़ी कड़क है और यहाँ हथौड़ा भी नहीं है। तो फाइनली हमने पल्प तो निकाल लिया, इसमें पानी डाला, इसको अच्छे से हम मैश करते हैं और फिर छन्नी में इसका सारे पल्प को निकाल लेते हैं। ये देखिए सारा पल्प हम निकाल लेंगे और इसका जो दाने हैं ये रह जाएंगे इसमें, फिर उस उसमें मिलाएंगे। वैसे ये आप दो तरह से बना सकते हो। आज हम मीठी वर्जन बनाते हैं, बना रहे हैं। तो इसमें डाल दिए कैस्टर शुगर जो फ्रिज में पड़ा था और एक पैकेट दूध, इसको सर्व कर दिया। ठंडा ठंडा कूल कूल बेल शर, bel sharbat is ready. अब बनाते हैं aampora sharbat, यानी कि आम को जला के, आम को रोस्ट करके, कच्चा आम को उससे बनाया जाता है एक बेहतरीन ठंडी ठंडी वाली ड्रिंक। तो पहले आम को रोस्ट कर लेते हैं। कच्चा आम को धो करके मैंने इसके ऊपर थोड़ा सा सरसों तेल लगा दिया ताकि इसका छिलका निकालने में आसान रहे। फिर इसको अच्छे से रोस्ट करूँगी खुले गैस के ऊपर। ये आप अवन में भी बेक कर सकते हो, लेकिन उसमें टाइम ज़्यादा लगेगा। हम तो जुगाड़ू हैं, जल्दी जल्दी फटाफट काम चाहिए हमें, तो इसीलिए हमने इसको अवन में रोस्ट कर लिया। वैसे पुराने दिनों में इसको ना वो चूल्हे में रोस्ट किया जाता था, बहुत टेस्टी बनती थी और ज़्यादा टेस्टी बनती थी। तो इसमें थोड़ा सा मैं छोटा करची में जीरा और एक लाल मिर्च, सूखी लाल मिर्च को रोस्ट कर लिया और इसको बाद में कूट के ऊपर में डालेंगे। अभी फ़िलहाल आम तो ठंडी हो गई है, इसकी छिलका मैं निकाल रही हूँ।
और इसको छोटे छोटे टुकड़े करके मैंने मिक्सर जार में डाल दिया। उसमें डालूँगी कैस्टर शुगर, आप गुड़ डाल सकते हो। इसमें डालूँगी रॉक सॉल्ट और इसमें डालूँगी पानी। और इस जैसे ये हो गया, मैं मसालों को कूट लेती हूँ। मसाला भी थोड़ा ठंडा होने से अच्छी कूटती है, तो इसको अच्छे से कूट लेती हूँ। बहुत ज़्यादा महीन नहीं चाहिए, थोड़ा सा कुटे हुए होने से ही काफ़ी रहेगा। अब इसको कूटने के बाद इसको भी साइड में रखते हैं और मेरी शरबत बन गई है। ये देखिए, ग्लास में मैंने आइस ले लिया, उसके ऊपर मैं शरबत पोर कर रही हूँ और इसके ऊपर थोड़ा सा मैं कुटे हुए मसाला डाल देती हूँ। दो ट्रेडिशनल बंगाली रेसिपीज़, बेवरेज की रेसिपी जो आपको ठंडा रखेगी, हाइड्रेटेड रखेगी और बहुत इजी है बनाने में, है ना। तो इसको थोड़ा सा पुदीने के पत्ते से डेकोरेट कर दिया। बस serve your friends and family. Happy cooking डार्लोज।